दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे हिमालिया कंफिरोटेबलेट की फायदे और नुक्सान के बारे में तो वीडियो को अन तक जरूर देखे दोस्तो हिमालिया हरबल की यह दवा पुरूस योन रोगों के लिए बेहत असरदार है जैसे पुरूस रगों को दूर करने के लिए इसका इस्तमाल किया जाता है अस्वगंधा विधारा गोखुरू और कोच बीच जैसे पावरफुल अउस्धियों की मिस्रन से बनी हदवा एक पावरफुल टोनिक की तरह काम करती है तो आए इसमें जानते हैं इसका क्या क्या कम पोजीशन है इसमें अस्वगंधा 77 मिलिग्राम गोखुरू 49 मिलिग्राम कन्या काहू 21 मिलिग्राम कॉपिक छू 19 मिलिग्राम स्वर्नवंग 11 मिलिग्राम जीवन्ती 19 मिलिग्राम सेलियम 22 मिलिग्राम सर्पगंधा 18 मिलिग्र कोई की लाक्षा 27 मिलीग्राम मौजूद है हिमालिया कनफिडो के फैदे इसकी इस्तिमाल से शरीर में पुरूस हार्मोन टेस्टरोन बढ़ाता है जो विवाहिक जीवन के लिए बहुत जरूरी है मांस्पेशियों को पावार देता है शुक्राणू दोस को दूर करता है इस् पर डामिंग बढ़ जाती है विवाहिक जीवन को 72 बनाता है एसपर्म काउंट या शुक्राणूरों की संख्यों को सही करता है एस्ट्रेस को दूर करता है जिससे विवाहिक जीवन का आनन्द कई गुना बढ़ जाता है अस्थम्बन दोस या एलेक्टार्ली फंक्शन को दूर करता है इसके इस्तिमाल से वीरिपात बिल्कुल सही टाइम पर होता है सपन दोस को दूर करता है और अच्छी नीद लाता है सर्प गंधा के मिश्रन होने की बज़ा से ब्लट प्रेशर को कंट्रोल करता है जिनका ब्लट प्रेशर बढ़ा हुआ हो तो इसके इस्तिमाल से ब्लट प्रेशर कंट्रोल में रहता है low blood pressure वाले लोगों को इसका उपयोग carefully करना चाहिए जबकि high blood pressure वाले लोगों को इससे फायदा होता है और कोई दूसरी blood pressure कम करने की दवा लेने की ज़रत नहीं रहती है या कम मात्रा में लेना चाहिए हिमालिया कनफिडो के दुस्प्रभाव आम तर पर हिमालिया कनफिडो टेबलेट के कोई side specs नहीं होते है प्रन्तु इसका अधिक सेवन करने से आपको इसके गंभीर नुक्सान हो सकते है इसलिए इस टेबलेट का उपयोग करने से पहले डॉक्टर की सलाह अवस ले यदि आपको निम्लिक्त में से कोई दुस्प्रभाव दिखाई दे या मासूस हो तो आप तुरंद डॉक्टर से संपर करे और उनमें से सलाह ले जेसी सिर्धर्द करना मचलाहाट होना रक्त चाप में कमी होना उल्टी होना स्वचा में गर्मी और लाल होना नीद ना आना शरीर की असमान गतिवी दिया हिमालियर इैक करल दोद के साथ शेवन करने से अच्छे परिले नम आते है तो आपके साथ हिमालिया कनफिलो टेबलेट का सेवन करने से इसका असर कम हो जाता है यदि आप पहले से किसी अन्य विटामिन का सेवन करते हैं तो इसका सेवन करने से पहले डक्टर की सलाह अवस ले हिमालियाकर फिडियो टेबलेट का अधिक मात्रा में सेवन करने से आपके शरीर को नुक्सान भी हो सकता है इस टेबलेट को सुबह साम भोजन के बाद नॉर्मल वाटर या मिल के साथ लेना चाहिए इसको खरीदने के लिए आप ओनलाइन खरीद सकते हैं इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा इसका इस्तिमाल एक मन तक लगातार करें और फिर बीच में गैप देने के बाद दुबारा शुरू कर सकते हैं दन्वाद